उदेपुर में श्री राजपूर करनी सेना के प्रदेश अध्यक्ष भंवर सिंग को एक युवक ने गोली मार दी पीट में गोली लगने से घायल हुए प्रदेश अध्यक्ष भंवर सिंग को निजी अस्पताल में भरती करवाया गया है वहीं हमले के बाद मौके से भाग रहे आरोपी को भीड ने दबोच लिया और धुनाई कर डाली सूचना पर मौके पर पहुँची भूपालपुरा पुलीस ने आरोपी को हिरासत में ले लिया जानकारी के अनुसार उदेपुर के बियन कॉलेज में बैठक हो रही थी जहां आरोपी ने प्रदेश अध्यक्ष को गोली मारी 23 अगस को एक प्रदर्शन की जानकारी के चलते ये बैठक हो रही थी फिलहाल घायल भंवर सिंग की हालत खत्रे से बाहर बताई जा रही है आरोपी से पुलीस पूच ताच कर रही है आरोपी दिगविजय सिंग पहले श्री राजपूत करनी सेना का जिलाधक्ष रह चुका है जो पत से हटाए जाने के कारण भंवर सिंग से नाराद चल रहा था आरोपी दिगविजय सिंग MP से ये अवैत पिस्टल लेकर आया था कि आरोपी। स्टम 50 प्राया भंवी कि अवीर्ण ंवर सोच कि रहे ची Log क कि एृ कि उत्ततत तो कि एृ